और वाई लोग क्या हल चाला कैसे हो तुम लोग बड़ी एकदम तो यार आज हम लोग परने वाले हैं Glimpses of India chapter के बारे में यार इसके तीन पार्ट है तो इस वीडियो में हम लोग इसका पार्ट वन परेंगे बाकी के यार दो पार्ट के लिए में अलग वीडियो डाल दूँगा तो यार सबसे पहले मैं बता दूँ कि Glimpses का मतलब होता है यार कुछ चीजे जो exactly पूरी तरह से describe नहीं की गई है ऐसाइकल आ गई है उस जवाने की अपने जवाने की बताते थे यार तो उस जवाने की कुछ ढूंदली यादे है कुछ लिखा ग्लिम्सेस ऑफ इंडिया का सबसे पहला पार्ट जो है यार वो है ए बेकर फ्रम गोवा जिसे लिखने वाले शक्स का नाम है लूसियो रॉड्रिक्स और यह जो राइटर है यार हमारे इनकी यार कुछ धुंदली यादे हैं बेकर को लेके जब यार पॉर्चुगीज राज था गोवा पर ठीक है उन्होंने लगबख सारे 400 साल यानि कि 450 राज किये लेकिन जाने से पहले उन्होंने कुछ अपनी छवी छोड़ दी जैसे कि यार ब्रिटिस लोगों नहीं 200 साल राज किया और अपनी छवी छोड़ के चले गए या आज ही उन्हीं की देने के हम लोग बोलते हैं और बहुत सी ऐसी चीज़े हैं जो ब्रिटिस अपने यहां छोर के चले गए और हम आज भी उनको फॉलो करते जा रहे हैं ठीक उसी तरह से यार पॉचुगीज की दी हुई यार यह ब्रेड की प्रता है वो आज भी चलती है तो चलो जारा देखते हैं कि रैटर लोफ सी यार एक पूरलर फॉर्म है लोफ का और लोफ यार एक गोल ब्रेड है ठीक है वो भी एक ब्रेडी है वही रैटर साहे बताते हैं कि हमारे पूरवज लोग जो है यार वो उस गोल्डन पीरिट को याद करके बहुत ही खुश होते हैं कि किस तरह से उनके समय में या अवाज सुनकर उठ जाते थे मतलब कि तुम्हें बहुत पहले देखा होगा यार कि पहरे चानाचूर बेचने वाला आता था जो यार एक सर पे अपने टोकडी रखता था और एक हां से टोकडी को पकरता था ताकि जैसे कोई मांगे तो वह लकडी बिचा दे ठीक है लकड होता था और उससे ही वह कुछ अपनी बजाता था उसको जमीन पर ठोकता था ताकि उससे कुछ आवाजे निकले और यही आवाज सुनकर यार बच्चे लोग जो हैं वह सुबह सुबह जल्दी उड़ जाते थे फिर हमाई रैटर साइब बताते हैं कि जो बेकर था यार जो बहुए कर प्र को च्छोटे बच्चे थे तो कैसे वह बेकर वाला जो है दिन भर में दो-बार आता था एक बार जो ब्रेट बेचने जा रहाए होता करके सामने से क्रॉस करता था। उसकी बांसकी जनजन आवाज जो ग्राउंड भॉब ठोकता था। तो उसकी जो आवाज निकलती थी न 90 तो उससे सारे बच्चे वुड जाते थे और उसके पीछे भागते थे, बिना brush rush किये हुए यार उसके पीछे भाग जाते थे, अब तुम सोच रहे होगे यार कि वो बच्चों लोग जो थे यार वो bread के पीछे भागते थे, उस loaf के पीछे भागते थे, कि वो loaf खर देंगे, या फिर वो bread वाला यानि कि बेकर जो है, वो कुछ खाने के दे देगा हमें, नहीं यार ऐसा बिल्कुल भी नहीं था, लोफ जो था यार वो तो पास्कीनो बैस्टीन के ग्रूप में घर में यार नोके चकर ले आते थे, बच्चे यार इसलिए भागते थे, क्योंकि यार उनको bread बैंजल्स बहुत ज़्यादा पसंद थे, वो बहुत बहुत ही मेठे होते थे और बहुत ही गोल गोल धंग से बनाये होते थे, ठिक है, गोल था एकड़ पट्टी टाइप बना करता था, नमसकार करता था, पर नाम करता था उपर सा यार एक हांट से साल से टोकरी उतारता था और उस पर रखता था और सारे बच्चे यार इधर उधर जहाकन लगते थे तो वो बेकर जो है उनको डांट फगार के भगा आयता था यह भाग यहां से क्यों करने आगा तुम लोग जाओ थी एकदम से ही सारे बच्चे आ जाते थे और भीर लगके एक जूट हो जाते थे फिर रैटर साथ बताते हैं कि आज भी उनको उन लोफ की यार खुश्बू बहुत ही अच्छे से याद है कैसे वो इस मेल करती थी वो आज भी उनको याद है बच्चे यार वो लोफ होता था लेकिन बच्चों के लिए वो बैंगल्स होते थे ब्रेट बैंगल्स होते थे जो बच्चों को बहुत ही ज्यादा प्यारे थे बच्चे यार बिना मुहा धोए बिना ब्रस किये हुए खाने के लिए उताबले हो जाते थे वो लोग सोचते थे कि मूँ धोने का कष्ट कौन उठाएगा, कौन जाएगा और आम के पेर से वो आम की डंडी तोरेगा और फिर उससे दत्मन करेगा, ब्रस करना मतलब यह दत्मन करना, ठीक है, हमारे गाउधियाद में वहासा है बोलता है दत्मन करना, आम के पल्लो को तो उसमें से डंडी निकाल और उससे ब्रस करो, पहले ऐसे ही होता था, अब तो यार आगया ब्रस आगया, कौल गेट आगया, पहले दत्मन होता था भाई, तो वो लोग सोचते हैं कि कौन जाएगा, और राम की पल्लू तोर के उससे दत्मन करेगा, उससे ब्रस करेगा, शेर कोई भी साथी के गिफ्ट में अगर वो ब्रेट नहीं गया, जिसका नाम बोल था, तो बहुत अधुरा लगता था, लासाथा दा की जिसके कुछ दिया नहीं गिफ्ट में पार्टी फंक्शन में ब्रेट ना हो तो मजा ही नहीं आता था जैसे यार आज की पार्टी में चिकन वारा ना हो तो मजा ही नहीं आता है गोवा में उस जवाने में यार वहां की औरते जो है अपनी बेटी की इंगेजमेंट में यार सेंविच बनाती थी केक्स और बॉलीन हाज यार Chrismas में बनना ही बनना था या फिर other festival होता था यार उसमें बनना ही बनना था गावा में यार एक baker की भृटी होना तो यार निश्ची थी थी मतलब कि होगी ही होगी खुच भी हो जाए गोवा में यार उस जवाने में ये बहुत ही famous था और आज यार गोवा का beach famous है सब लोग यार गोवा में beach पे जाना चाहते हैं समुदर किनाने बैट के पानी को feel करना चाहते हैं बेकर यार ब्रेट बेचने वाले का यार उस जवाने में एक special dress होता था एक अजीब कलर का dress होता था जिसका नाम था यार कबाई यार बिल्कुली long frog की तरह दिखता था जोग घुटने से नीचे तक आ जाता था और यार राइटर साहब के बचपन में जब यह बेकर वाला आता था तो यार वो एक shirt पेहन होता था उपर में और नीचे में trouser पेहन के आता था मैंने तुम्हें सुरू से उतास होते हैं हर दोमैं तुम्हें के ऐसा जीव वड मिल जागा जिससे यार लोग चिरहते हैं हो सकता यार, गोवा में आज भी, पैडर के नाम से लोग चिराते हूँ, और वो जो बेकर होता था यार वो अपना बिल, जो है, मंत के last में ले जाता था वो यार, दिवाल पे पैंसिल से लिख देता पर यहां पर पेंसिल वर्ड यूस किया इसलिए मैं तुम्हें बता दिया कि वो पैंसिल से लिखता था मतलब कि यार उस जबाने में बेकर लोग का बहुत ही अच्छा खासा धंदा चल जाता था ब्रेड बनाना यार एक profitable business था उनके बाल बच्चे यार कभी भी भूके नहीं सोते थे नोकर चाकर जो भी थे यार वो लोग सब बहर पेट खाना खाते थे और बहुत ही सुकून की जिन्गी जीते थे बहुत ही खुश थे यार वो लोग तो तुम करोगी करोगे लोग इसलिए जाते हैं वहाँ पर खैर यार इसका mcq का लिंक यार मैंने description में दे दिया तो तुम लोग यार वहाँ जाओ और वहाँ जाकर यार लिंक पर क्लिक करो mcq दो ठीक है और इसका second part यार बहुत ही जल्द आ जाएगा तो यार चैनल को ज तो तो बागए